हेलो एवरीवन, सभी को स्वागत है और सभी को जोहार। और 21 तारीख को जैसे प्रोग्राम रखा गया है रांची में विधानसभा घेरने का, और टाइमिंग जो है साढ़े आठ के आसपास है, तो मैं आशा करता हूँ कि मेरे माध्यम से कुछ लड़के अगर वहाँ पहुँचेंगे तो ज़रूर कुछ अच्छा होगा, क्योंकि झारखंड में अब आंदोलन करना शिक्षा से ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आप पढ़ के क्या कर सकते हैं। आप इतना दिन से पढ़ रहे हैं, जैसे सी सी जी एल का मैं बात करता हूँ तो jssc सी जी एल 2015 का वैकेंसी है और एक एक स्टूडेंट चार बार फॉर्म भर चुका है अभी तक, ये पांचवा होने वाला है उनका, और अभी तक एग्ज़ाम नहीं लिया गया है। मतलब आप समझ जाइए कि क्या स्थिति है, किस तरह राजनीति जो है हावी है छात्रों पे। आप समझ सकते हैं कि एक सही ढंग से नियोजन यहाँ पे नहीं बन रहा है, नियोजन नीति यहाँ तक नहीं बनाया जा रहा है, और उसका सिर्फ एक ही मकसद है कि छात्रों को यहाँ बरगलाना है और नौकरी नहीं देना है बस। क्योंकि नियोजन नीति अगर छात्र सही और गलत को जान सकते हैं तो वहाँ पे बैठे आईएएस अधिकारी और हमारे मुख्यमंत्री साहब और जितने भी विधि विभाग के उनके सहयोगी हैं उनको पता नहीं होगा, ऐसी बात तो है नहीं। मुझे और आपको पता है कि नियोजन नीति गलत है तो उनको भी पता है, ऐसा नहीं है कि उनको पता नहीं है, वो बुड़बक है, वो आईएएस करके वहाँ गए हुए हैं तो मतलब हमसे बेहतर है, लाख गुना बेहतर है, तो उनको भी पता है। लेकिन वो जानबूझ के गलती इसलिए बनाते हैं क्योंकि आपको नौकरी नहीं देनी है। ठीक है, राजनीतिक पार्टी उनको सलाह देती है कि आप इस तरह नियुक्ति, इस तरह जो है नियमावली बनाइए जो कोर्ट में फंस जाए, रद्द हो जाए और हमको नियुक्ति देना नहीं पड़े। और सरकार की भी मंशा यही है कि इनको कोई भी वेतन अपने कार्यकाल में नहीं देना है, किसी भी युवा को नौकरी नहीं देना है, सिर्फ वैकेंसी निकाल के, फॉर्म निकाल के और सरकार को फिर से चुनाव का घोषणा 2024 में फिर से लड़ जाना है कि हमने तो इतना वैकेंसी निकाला, कोर्ट ने रद्द कर दिया। मतलब एक होता है ना कि बहाना बनाना, वो बहाना खोजने के लिए पॉइंट बाय पॉइंट अपना जो है सीरियल। देखिए अब जैसे ही वहाँ पे हुआ देवघर में उस दिन उनका मीटिंग था, डायरेक्टली बोल दिया कि कोई भी स्टेट में कोर्ट रद्द नहीं करता है, पता नहीं झारखंड में कैसे रद्द कर देता है। एकदम बुड़बक बनाया जा रहा है सभी छात्रों को, क्योंकि महोदय को पता है कि क्यों रद्द किया गया, ये उनको अच्छे से पता है, लेकिन फिर भी वो बोल रहे हैं कि कोर्ट क्यों रद्द कर दिया हमको पता नहीं है, इतना बेचारा बनते हैं। तो ऐसा स्थिति से आपको फिर से जूझना ना पड़े, इसके लिए आपको रांची आना ही पड़ेगा। और 21 तारीख को रांची में मतलब कल ही बहुत बड़ा आंदोलन होने वाला है, होने वाला है। मान लीजिए आप 19 तारीख को आप देख ही लिए हैं, सभी ज़िले में लगभग लगभग उग्र प्रदर्शन किया गया। हजारीबाग में तो माहौल ही आप देख लिए हैं, हज़ारों हज़ार स्टूडेंट वहाँ पे आ चुके थे। तो रांची में भी कुछ बेहतर होने वाला है। तो सहयोग करने से ही जो है आपको भी सफलता मिलेगी और तभी नियोजन नीति बन के वैकेंसीज वगैरह आ सकेंगे, ऐसे नहीं आएगा। घर पे बैठे बैठे अगर आप मोबाइल से आंदोलन करोगे तो कुछ नहीं होगा, और ये अच्छा मौका है, इसके बाद फिर मौका मिलेगा नहीं। ठीक है, अभी सभी युवा जो है जागरूक हो चुके हैं, तो आपका भी सहयोग यहाँ पे मांगता है, तो आप ज़रूर आइएगा, क्योंकि सहयोग कीजिएगा तभी जो है सरकार झुकेगी, ऐसे झुकने वाली सरकार नहीं है, आपकी बात को सुनने वाली सरकार नहीं है। अगर आप घर में बैठे रहिएगा तो आपका उम्र ऐसे ख़त्म हो जाएगा। हमारे शिक्षा मंत्री जो सिर्फ टेन पास या इलेवन पास हैं, उनका स्टेटमेंट आप देख रहे हैं, क्या बोले थे वो कि उम्र कोई रुकने वाला चीज़ है, नया लड़का आएगा।
बताइए कि एक शिक्षा मंत्री जो एक संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, इतने बड़े पद पे बैठे हुए हैं, और उसके बाद उनका स्टेटमेंट इस तरह का आता है कि उम्र सीमा, अगर बेटा तू कुछ काम किया रहता, सही टाइम पे वैकेंसी दिया रहता, तो उम्र सीमा कौन मांगने तुमको जाता। लेकिन उनको ये सोचना नहीं है, उनको यही सोचना है कि उम्र सीमा निकलने वाली चीज़ है, निकल गया। अगर झारखंड में कितना दुर्भाग्य की बात है, 2018 के बाद कोई भी वैकेंसी jssc क्लियर नहीं की है, एक सिंगल नौकरी तक jssc के माध्यम से नहीं हुआ है। और पाँच साल में समझ रहे हैं, जो युवा उम्र कम रहने के कारण फॉर्म नहीं भर पाते थे, वो उम्र अधिक होने के कारण अब फॉर्म भर नहीं भर नहीं पाएंगे, ऐसा स्थिति हो गया है झारखंड में। उसके बाद अगर एक शिक्षा मंत्री का स्टेटमेंट ऐसा आता है कि उम्र रुकने वाली चीज़ है, मतलब आप समझ जाइए कि कितना दुर्भाग्यपूर्ण है झारखंड की राजनीति और यहाँ के अनपढ़ लोग। मैं तो मानना चाहूँगा और मांग भी रखूँगा कि कोई भी विधायक तो मान लीजिए शिक्षा से कोई भी बन नहीं सकता है, हम जानते हैं क्राइटेरिया रखेंगे तो सब बाहर हो जाएगा, लेकिन मेंटली चेकअप जरूर होना चाहिए कि इसका दिमागी संतुलन ठीक है या नहीं है, उसके बाद ही चुनाव लड़ने का परमिशन देना चाहिए। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर कहता हूँ कि जगरनाथ महतो का दिमागी संतुलन खो चुका है, उसको पता नहीं है सही गलत क्या है और किस तरह से हमारे युवा परेशान हैं, उसको कुछ भी जानकारी नहीं है। तो इस तरह के नेता को सही और संवैधानिक पद पर पहुंचने से पहले ही मेडिकल के माध्यम से रोकना चाहिए कि आप उस पद पे जाके इस पद का दुरुपयोग करेंगे जिस तरह हमारे शिक्षा मंत्री कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं छात्र कितने परेशान हैं और सिर्फ उनसे ये मांग किए थे कि उम्र में छूट देना है, उसके बाद भी इस तरह का बवाल है। देगा उसका बाप भी, ये मैं आपको बोल देता हूँ, मुझे इस तरह का बोलना नहीं चाहिए, लेकिन उम्र सीमा में देगा उसका बाप भी, ये आप याद रखिएगा मेरे बात को, क्योंकि उम्र सीमा में अगर छूट नहीं देता है तो फिर आप समझ सकते हैं कि किस तरह का स्थिति झारखंड में होने वाला है और कितना बड़ा आंदोलन होने वाला है, ठीक है। क्योंकि अधिकतर लड़के यहाँ पे बाहर हो गए उम्र सीमा में। मैं बार बार बोलता हूँ कि जो फॉर्म भर नहीं सका था उम्र कम रहने के कारण, वो ज़्यादा उम्र रहने के कारण अब फॉर्म नहीं भर सकेगा तो वो क्या छोड़ देगा? झारखंड उसके बाप का है, ऐसा तो है नहीं। तो फिर लड़ाई होगी यहाँ पे अगर इस तरह का एज छूट नहीं देता है, एज रिलैक्सेशन नहीं देता है। मुझे हंड्रेड नाइन्टी परसेंट श्योर है कि एज में छूट मिल ही जाएगा आपको, लेकिन अगर नहीं वाला स्थिति पैदा हो जाता है झारखंड में, क्योंकि ये हमेशा होता है, तो उस स्थिति में फिर से आपको तैयार रहना ही पड़ेगा, क्योंकि आपके सहयोग से ही, छात्रों के सहयोग से ही जितने भी नेतागण हैं वो लड़ाई लड़ेंगे। इससे बेहतर तो बीजेपी की सरकार था, मैं यही मानूंगा कि गलती हो गई कि इस तरह का बदलाव करके कि जेएमएम सरकार को यहाँ पे लाया गया। देखिए, सरकार बदलाव सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि उससे आप बेहतर करेंगे, और वादा करने के बाद भी अगर कोई सरकार बेहतर नहीं करती है तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है, ये आप जान रहे हैं। मैं किसी भी सरकार को गलत नहीं ठहराता हूँ, क्योंकि बीजेपी जो है वो भी ग्यारह तेरह करके स्टूडेंटों को लड़ाया था और कुछ भी वहाँ नहीं मिलने वाला था और नहीं मिला। बाद में वही हुआ, कोर्ट केस हुआ और छात्र परेशान हुए, और फिर उसी तरह करके हमारे बीजेपी सरकार भी सॉरी जेएमएम सरकार भी छात्रों को बरगला रही है, परेशान कर रही है, तो छात्र चुकने वाले नहीं है, फिर आपकी भी सरकार को बदल दिया जाएगा, ये आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। पता नहीं है वो छात्रों को कितना आसानी से ले लेते हैं और सिर्फ चार पाँच लाख वोट के यही समझते हैं कि छात्र चार पाँच लाख है, वोट हमको नहीं मिलेगा, लेकिन उनको ये पता नहीं है कि छात्र के माता पिता भी होते हैं, उनके गार्जियन भी होते हैं। आप दिल पे हाथ रख के बोलना कि अगर आप घर में बोल दोगे कि जेएमएम को वोट नहीं देना है, बीजेपी को वोट नहीं देना है, तो क्या आपके फैमिली में एक भी मेंबर ऐसा है जो जेएमएम और बीजेपी को वोट देगा आपके अगेंस्ट जाके? नहीं ना। तो आप जितने भी छात्र हैं वही ना आप जो है डिसाइड करेंगे जीतेगा कौन। लेकिन ये राजनीतिक दल को पता नहीं है और वो आपको आने वाले चुनाव में दिखा देना है। अगर ये सरकार नहीं सुधरती है, सुधरती है तो फिर इसका स्वागत है, फिर से सरकार बनेगी, लेकिन अगर नहीं सुधरती है तो सुधारने के लिए आप लोग तैयार रहिएगा और उसके बाद भी पता चल जाएगा इसको कि किस तरह से राजनीति करना चाहिए, उसको सिखा दिया जाएगा। क्योंकि पढ़े लिखे तो है नहीं, कोई भी दल हो, बीजेपी हो, जेएमएम हो, आईसू हो, उतना जानकारी किसी के पास नहीं है। ये दुर्भा-, दुर्भाग्यपूर्ण है छात्रों के लिए कि इस तरह के व्यक्ति इतने बड़े पद पे पहुंच जाते हैं और अपने पद का दुरुपयोग करते हैं। तो ऐसा होना नहीं चाहिए राजनीति में। उसके बाद क्या किया जाए, संविधान हमारे हैं जो बने हुए हैं, उसी के जो है रास्ते पे चलना है, उसके विरुद्ध तो जा नहीं सकते हैं। बाकी आशा यही करते हैं कि 21 तारीख को आप लोग ज़रूर आएंगे रांची आंदोलन में भाग लेंगे और एक अच्छा जो है निर्णायक डिसीजन लेते हुए और आंदोलन को किया जाएगा ताकि सही रास्ता मिल सके और सही नियोजन नीति आपके सामने आ सके और नियमित रूप से वैकेंसीज और वैकेंसी का कैलेंडर jssc के माध्यम से प्रकाशित हो सके। अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक बटन दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।